जय हिंद मेरे होने वाले भारतीय सेना के वीर जवानों। 8 बज चुके हैं, जैसे कि आप सभी को पता है हर शाम 8 बजे आप लोगों का सपना पूरा करने के लिए आपको ऑफिशियल लाइव क्लास लेके आता है। आज का सेशन बिल्कुल भी मस्त क्लास होगा, क्योंकि आज जो मैं करवाऊंगा वो हद से ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन करवाऊंगा आप लोगों का। आप में से कोई भी बच्चा अगर भाई 30 क्वेश्चन में 20 क्वेश्चन प्लस भी मार देता है तो मान के चलना आपका जो तैयारी है बहुत ही शानदार है। सिर्फ और सिर्फ 20 क्वेश्चन भी आप मार देते हो 30 में से, ठीक है, क्योंकि आज हद से ज़्यादा मैंने हार्ड क्वेश्चन इंक्लूड किया है, ठीक है। तो देखते हैं आप कितना कर पाते हैं, आपका तैयारी किस लेवल का है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम आज की फर्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि the first American president to visit India is, यानी कि पहला अमेरिकन राष्ट्रपति कौन है जो इंडिया में विजिट करने आया था, तो होगा भाई ऑप्शन बी DD, ठीक है। और ये कौन से साल को आया था ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 9/14/1959 को आया था, ठीक है, 1959 को आया था, ये भी साल याद रखना मेरे भाई, यानी कि ऑप्शन बी होगा 1 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 2 नंबर क्वेश्चन की ओर। 2 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who was crowned with Miss World title for 2017, यानी कि 2017 की मिस वर्ल्ड टाइटल किसके पास था आपको बताना है, तो होगा भाई मानसी चिल्लर, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा 2 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 3 नंबर क्वेश्चन की ओर। 3 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who was the king of France at the time of French Revolution, यानी कि भाई फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम फ्रांस के राजा कौन था आपको बताना है, तो होगा भाई 16वें लुइस, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा 3 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 4 नंबर क्वेश्चन की ओर। 4 नंबर क्वेश्चन पूछा है the 9th British summit has held September 2017, कहाँ पर हुआ था ये आपको बताना है मेरे भाई। 2017 की 9वीं ब्रिटिश समिट जो है वो कहाँ पर हुआ था, तो होगा भाई जाइलेम में हुआ था, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा 4 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 5 नंबर क्वेश्चन की ओर। 5 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Pulitzer award is given for, यानी कि पुलिजर पुरस्कार किस लिए दिया जाता है आपको बताना है। ये 2010 के इंडियन आर्मी के एग्जाम में पूछा गया था। तो पुलिजर अवार्ड जो होता है वो जर्नलिज्म के दिया जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना। और भाई एक चीज़ याद रखना, द्रोणाचार्य अवार्ड जो है वो स्पोर्ट्स के लिए दिया जाता है। तो बढ़ते हैं हम 6 नंबर क्वेश्चन की ओर। 6 नंबर क्वेश्चन पूछा है the diameter of hockey field in yard, यानी कि भाई यार्ड में जो है हॉकी फील्ड का कितना होता है आपको बताना है, तो होगा भाई 9 बाई 60, सॉरी 100 बाई 60, यानी कि ऑप्शन डी होगा 6 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। थोड़ा हार्ड क्वेश्चन है मैं भी मानता हूँ, क्योंकि भाई आपका एग्जाम पोस्टपोन हो रखा है इसलिए मैं हार्ड क्वेश्चन करवा रहा हूँ, जो कि आपका एग्जाम जो मान के चलना भाई जुलाई के लास्ट और अगस्त के पहला या दूसरे वीक के बीच हो जाएगा और न्यू इंडियन आर्मी के ओपन रैली भी आ जाएगा मेरे भाई, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 7 नंबर क्वेश्चन की ओर। 7 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि जिसे इसरो कहा जाता है कहाँ पर स्थित है, तो इसरो जो होगा मेरे भाई ये बेंगलुरु में स्थित है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। और भाई आर्यभट्ट लॉन्च हुआ था 19 अप्रैल 1975 में, ठीक है, इसका ध्यान रखना। तो बढ़ते हैं हम 8 नंबर क्वेश्चन की ओर। 8 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which country is called the playground of Europe, यानी कि यूरोप का प्ले ग्राउंड किस देश को कहा जाता है, तो होगा भाई स्विट्जरलैंड को कहा जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है, यानी कि ऑप्शन बी होगा 8 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 9 नंबर क्वेश्चन की ओर। 9 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Chetan Anand is associated with, यानी कि चेतन आनंद जो है वो किस खेल के साथ संबंधित है? तो चेतन आनंद जो होगा वो बैडमिंटन के साथ संबंधित है, ठीक है, इसका ध्यान रखना, यानी कि ऑप्शन सी होगा 9 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 10 नंबर क्वेश्चन की ओर। 10 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि where is Gir forest located, यानी कि गिर वन कहाँ पर स्थित है? तो होगा भाई गुजरात में स्थित है, ठीक है, इसका ध्यान रखना। तो बढ़ते हैं हम 11 नंबर क्वेश्चन की ओर। 11 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Pranab Kumar Sharma was famous for, यानी कि प्रणब कुमार शर्मा जो है वो किस लिए फेमस है आपको बताना है। ये क्वेश्चन 2017 में आया था, तो होगा भाई ये कार्टूनिस्ट है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी होगा 11 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं 12 नंबर क्वेश्चन की ओर। 12 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which is the religious book of the मतलब पारसीस, यानी कि पारसीस का धर्मग्रंथ का नाम क्या है? तो होगा भाई जैन अवस्था, यानी कि ऑप्शन सी होगा 12 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 13 नंबर क्वेश्चन की ओर। 13 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि चिपको मूवमेंट और स्टार्ट बाय, यानी कि चिपको आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो होगा भाई सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा शुरू किया गया था। कौन से साल? बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, 1973 में हुआ था और उत्तर प्रदेश में हुआ था, ठीक है, ध्यान रखना। तो बढ़ते हैं हम 14 नंबर क्वेश्चन की ओर। 14 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि how many time can a person be elected as president of US, यानी कि यूएस का जो प्रेसिडेंट है वो कितने बार इलेक्टेड हो सकता है? तो वो 2 बार हो सकता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी होगा 14 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 15 नंबर क्वेश्चन की ओर। 15 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि central building research institute is located in, यानी कि सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो ये होगा भाई रुड़की में होगा, ठीक है। रुड़की जो होता है वो उत्तराखंड में स्थित होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। तो इसी के साथ हमारा जीके का पार्ट खत्म होता है। अब बढ़ेंगे हम जनरल साइंस की ओर। जनरल साइंस में भी बहुत ही शानदार सा, थोड़ा हार्ड और मीडियम सा क्वेश्चन रखा मैंने भाई, ठीक है। तो 16 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि if a man weight 600 newton on earth then his weight on the moon will be approximately, यानी कि भाई एक व्यक्ति का वेट जो है, वजन जो है वो 600 न्यूटन है, ठीक है, तो वो चांद पे कितना वजन होगा? तो मेरे भाई सभी को पता है, अगर आपका यहाँ 100 मतलब देखो 60 होता है तो चांद में जो होता है वो 1/6 हो जाएगा, ठीक है, यानी कि भाई यहाँ से 6 गुना कम हो जाएगा, ठीक है, यानी कि 600 न्यूटन है तो 6 गुना कम हो जाएगा, यानी कि 100 न्यूटन आएगा, ठीक है, इसका ध्यान रखना, यानी कि ऑप्शन डी होगा 16 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 17 नंबर क्वेश्चन की ओर। 17 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि at hill water boil at temperature of, यानी कि भाई हिल पे यानी कि ऊंचाई पे जो है वो मतलब कौन से तापमात्रा पे जो है वो पानी गर्म बॉयल हो जाता है, यानी कि बॉयल होता है, तो होगा भाई बिलो 100 डिग्री, यानी कि आप सभी को पता है 100 डिग्री यानी कि 100 डिग्री सेल्सियस पे जो है वो पानी बॉयल होता है, पर हिल में जो होता है वो उससे भी कम में होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा 17 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 18 नंबर क्वेश्चन की ओर। 18 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि ये देखो, ये जो भाई सैटेलाइट है जो इंसान के द्वारा भेजा जाता है, ठीक है, जिसे भाई जियो स्टेशनरी सैटेलाइट कहा जाता है, ये कितने टाइम में अर्थ का एक चक्कर लगाता है आपको बताना है, यानी कि पृथ्वी का लगाता है, ये 24 घंटे में लगाता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा 18 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं 19 नंबर क्वेश्चन की ओर। 19 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि when ammonium nitrate is added water the reaction is, यानी कि भाई जब एमोनियम नाइट्रेट को पानी में मिलाया जाता है तो क्या प्रतिक्रिया होता है, तो वो होगा भाई देखो उसे कहा जाता है भाई एंडोथर्मिक। एंडोथर्मिक जो है वो इसे कहा जाता है इस प्रक्रिया को, यानी कि ऑप्शन ये होगा 19 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 20 नंबर क्वेश्चन की ओर। 20 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what is the SI unit of work, यानी कि कार्य का एसआई का इकाई क्या है, तो कार्य का एसआई का इकाई जो होगा वो जूल होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और वर्क का सीजीएस में इकाई जो होता है वो आर्ग होता है, और पावर का यानी कि शक्ति का जो होता है वो हॉर्स पावर भी होता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। तो बढ़ते हैं हम 21 नंबर क्वेश्चन की ओर। 21 नंबर क्वेश्चन पूछा है the pitch of the voice of woman is in generally, यानी कि भाई वुमेन यानी कि महिला का जो होता है वो पिच यानी कि वॉइस यानी कि गले का तीव्रता जो होता है वो भाई मर्द से ज़्यादा होता है, ठीक है। यानी इसीलिए देखोगे आप एक चीज़ नोटिस करोगे, अगर लड़की बोलता है तो बहुत दूर तक सुना जाता है, हालांकि यहाँ भी कम आवाज़ आता है पर उतनी दूर तक भी उतना ही आवाज़ आता है, ठीक है। पर मर्द जहाँ बोलेगा वहाँ आपको ज़्यादा साउंड लगेगा, पर वो ज़्यादा दूर तक नहीं जाता, क्योंकि मर्द का जो है वो पिच कम होता है और लड़की का ज़्यादा होता है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन ये होगा 21 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं 22 नंबर क्वेश्चन की ओर। 22 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which one of the following vitamin is constitute to be a hormone, यानी कि तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा मेरे भाई ये ऑप्शन डी होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा 22 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 23 नंबर क्वेश्चन की ओर। 23 नंबर क्वेश्चन भी important question है। क्वेश्चन ये पूछा है कि शॉर्टेस्ट वेवलेंथ यानी कि सबसे छोटा वेवलेंथ कौन सा किस कलर का होता है, तो होगा वो वायलेट यानी कि बैंगनी कलर का होता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना। तो बढ़ते हैं हम 24 नंबर क्वेश्चन की ओर। 24 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि red blood corpuscle are formed in the, यानी कि भाई रेड ब्लड कॉर्पसल जिसे आरबीसी कहा जाता है वो कहाँ बनता है, कहाँ उत्पन्न होता है, तो वो बोन मैरो में उत्पन्न होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी होगा 24 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 25 नंबर क्वेश्चन की ओर। 25 नंबर क्वेश्चन पूछा है the surface water in a lake, बहुत अच्छे से समझना क्वेश्चन को, बहुत बंदे इसमें गलती करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछा है the surface water in a lake is just going to freeze, ठीक है, what is the temperature of water at bottom, यानी कि भाई पानी मान लो एक तालाब है उसके ऊपर का पानी जो है वो लगभग जमने वाला है, तो उसका नीचे का तापमात्रा कितना होगा पानी का, तो होगा भाई 4 डिग्री सेल्सियस। क्यों होगा ये मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है 4 डिग्री सेल्सियस पे पानी का घनत्व जो होता है वो सबसे ज़्यादा है, तो ज़्यादा घनत्व होगा तो मेरे भाई वो पानी क्या होगा, वो नीचे आएगा मेरे भाई, ठीक है। ज़्यादा घनत्व होगा यानी कि ज़्यादा भारी होगा, तो ज़्यादा भारी पानी नीचे आएगा और उससे हल्का पानी जैसे 1 डिग्री 3 डिग्री हो गया, 2 डिग्री हो गया, 1 डिग्री हो गया, वो ऊपर जाएगा। जितना ऊपर जाएगा तो वो ऊपर के पानी जमने लायक यानी कि 0 डिग्री के करीब होगा, उसका घनत्व और भी कम होगा, यानी कि वो ऊपर तैरेगा, ठीक है। तो पानी इस चलते भाई ये थोड़ा कंफ्यूज वाला है, क्योंकि 4 डिग्री सेल्सियस पे पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, इसलिए पानी जो है वो नीचे वाला जो होगा वो 4 डिग्री सेल्सियस होगा। इसी के चलते जो झील पे भाई ऊपर बर्फ़ जमा होता है, फिर भी उस झील पे मछली जिंदा होता है, इसी के कारण होता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। यानी कि 25 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 4 डिग्री सेल्सियस। तो बढ़ते हैं हम 26 नंबर क्वेश्चन की ओर। 26 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which lens is use in simple microscope, यानी कि सरल माइक्रोस्कोप में किस लेंस का उपयोग किया जाता है, तो होगा कॉन्वेक्स लेंस, यानी कि उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और ऑटोमोबाइल हेडलाइट, ठीक है, ये और जो भाई टॉर्च लाइट होता है इसके जो इसमें जो होता है ये कॉनकेव लेंस यानी कि अवतल लेंस उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 27 नंबर क्वेश्चन की ओर। 27 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what is the atomic number of carbon, यानी कि कार्बन का परमाणु संख्या क्या है आपको बताना है मेरे भाई। तो कार्बन का परमाणु संख्या जो होगा वो 6 होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा 27 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 28 नंबर क्वेश्चन की ओर। 28 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि ampere is the unit of, यानी कि एम्पियर किसका इकाई है, तो एम्पियर जो होगा वो करंट का इकाई होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा 28 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं 29 नंबर क्वेश्चन की ओर। 29 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि medium wave broadcast is use for, यानी कि मीडियम वेव जो होता है वो ब्रॉडकास्ट किस लिए यूज़ होता है, वो मेन किस में यूज़ होता है, तो वो मेनली जो होता है वो AM radio में यूज़ होता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है, यानी कि ऑप्शन ये होगा 29 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। बहुत दिन से मेरा वीडियो नहीं आ रहा था, हालांकि कल भी डाला था मैं, अब से रोज़ कंटिन्यू करूंगा मेरे भाई, क्योंकि मैं बोल रखा था छुट्टी पे गया था इसलिए मैं वीडियो नहीं डाला मेरे भाई, सॉरी, आप लोगों से माफ़ी मांगता हूँ। तो जैसे ही आपका एग्ज़ाम भी लगभग कंफर्म हो गया है जुलाई के लास्ट में और अगस्त के पहले और दूसरे वीक में, तो उस हिसाब से आपको मैं तैयारी कराऊंगा, हर रोज़ कंटिन्यू वीडियो आएगा मेरे भाई, ठीक है, आप टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। हर शाम 8 बजे बस आ जाना Indian army studio चैनल पे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बाजू में बेल आइकन दबा दो मेरे भाई, वरना वीडियो आप मिस कर सकते हो, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक एक एक करना मेरे भाई, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन पूछा है कि what is the SI unit of potential different, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंट का SI का इकाई क्या है, ये 2013 में पूछा गया था, तो होगा भाई वोल्ट होगा, यानी कि ऑप्शन सी होगा। तो इसी के साथ हमारा वीडियो खत्म होता है। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार एक लाइक करना और अपने एक दोस्त के साथ शेयर करना जो इंडियन आर्मी की तैयारी करता है, उनका भी थोड़ा हेल्प करना। तो आज हम आपसे विदा लेते हैं, वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर हर शाम 8 बजे आप चैनल हर शाम 8 बजे अगर आप हमसे लाइव क्लास लेना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना मेरे भाई। आज हम आपसे विदा लेते हैं, मिल जाएंगे कल शाम पक्का 8 बजे। जय हिंद।